फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे फेमस इंडियन पोइट और राइटर Rabindranath Tagore की एक छोटी सी पोयम के बारे में, जिसका नाम है by all means they try to hold me. ये जो पोएम थी ये उनकी कलेक्शन Gitanjali में 1910 में पब्लिश की गई थी और साथ ही ये Gitanjali की Song No 32 के नाम से भी जानी जाती है। आप लोगों ने इस पोएम का जो टाइटल है वो Free Love के नाम से भी ज़रूर सुना होगा, यानी बहुत सारे नाम से ये पोएम जानी जाती है। बहुत ही पॉपुलर पोएम है ये Gitanjali में। और इस पोएम में जो गॉड हैं उन्हें एज अ लवर दिखाया गया है कि किस तरह गॉड जो है अपने क्रिएशन से सारे ह्यूमन बीइंग से हमेशा प्यार करते हैं और इनका ये जो प्यार है ये हमें बांध कर नहीं रखता, ये हमें आज़ाद रखता है, फ्री रखता है, ताकि हम जो चाहें वो कर सकें और जो चाहें उसे पा सकें। यानी एक तरह से ये जो फिज़िकल लव होता है जो हम अर्थली अटैचमेंट से करते हैं, चाहे वो हमारी फैमिली हो, फ्रेंड्स हो या मटेरियल, पैसा, गोल्ड, किसी और चीज़ से हमारा प्यार हो, वो सारी चीज़ें हमें बांध कर रखती हैं। लेकिन गॉड के लिए हमारा ये जो प्यार है वो हमें खुला छोड़ता है और हमें कई तरह के ऑप्शंस दिखाता है। इस बारे में इस पोएम में डिटेल में बताया गया है। अब अगर फ्रेंड्स बात करें पोएट की, तो Rabindranath Tagore एक पोएट, म्यूजिशियन और आर्टिस्ट थे। उनका जन्म हुआ था 7 मई 1861 में और उनकी डेथ हुई थी 7 अगस्त 1941 में। अपनी लाइफ टाइम में वो the bard of Bengal या गुरुदेव के नाम से भी जाने जाते हैं और साथ ही उन्हें नोबेल प्राइज़ इन लिटरेचर भी दिया गया था उनकी कलेक्शन Gitanjali के लिए, और ये अवार्ड उन्हें 1913 में दिया गया था। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और इस पोएम को पढ़कर समझने की कोशिश करते हैं। By all means they try to hold me secure who love me in this world. यानी By All Means किसी भी तरह से वो लोग जो कि मुझसे इस दुनिया में प्यार करते हैं वो मुझे सिक्योरली होल्ड करना चाहते हैं, यानी मुझे बांध कर रखना चाहते हैं, खुला नहीं छोड़ना चाहते कि मैं जो चाहूँ वो कर सकूँ। But it is otherwise with thy love which is greater than theirs. Friends, thy का मतलब होता है योर, और यहाँ ये योर किसके लिए यूज़ हुआ है तो गॉड के लिए। गॉड का जो प्यार है उसके बारे में बात हो रही है कि जो आपका प्यार है वो उन सभी के प्यार से क्या है, ग्रेटर है, ज़्यादा अच्छा है, ज़्यादा महान है। और जो उनके प्यार में कंडीशन है कि वो मुझे बांध के रखते हैं, आपके साथ बिल्कुल इसका अपोजिट है, अदरवाइज है। And thou keepest me free, और आप क्या करते हैं, मुझे फ्री रखते हैं, मुझे खुला छोड़ते हैं कि मैं जो चाहूँ वो करूँ, जबकि बाकी के लोग क्या करते हैं, मुझे बांध कर रखते हैं।
Lest I forget them they never venture to leave me alone. यानी अगर मैं उन्हें भूल ना जाऊं, I forget them, उन्हें भूल ना जाऊं, तो वो क्या करेंगे, वो कभी भी मुझे अकेला नहीं छोड़ेंगे। Never venture to leave me alone, मुझे कभी अकेला नहीं छोड़ेंगे, इसी तरह मुझे हमेशा बांध कर रखेंगे खुद से। But day passes by after day and thou art not seen. लेकिन दिन के बाद दिन जो है वो बीतते चले जाते हैं और फिर भी आप मुझे दिखाई नहीं देते हैं। यहाँ दो ओल्ड इंग्लिश वर्ड्स हैं, दाओ यानी यू और आर्ट यानी आर. तो आप मुझे दिखाई नहीं देते हैं और इस तरह से आपने मुझे खुला छोड़ रखा है, जबकि मैं जानता हूँ कि आप मुझसे प्यार करते हैं। लेकिन ये बाकी के जो लोग मुझसे प्यार करते हैं, इन्होंने क्या किया है, ये मुझे बांध कर रखते हैं और मुझे ये तब तक खुला नहीं छोड़ेंगे जब तक मैं इन्हें भूल नहीं जाऊंगा। If I call not thee in my prayers, if I keep not thee in my heart, यानी अगर मैं आपको अपनी प्रेयर्स में, अपनी प्रार्थनाओं में नहीं याद रखूँगा, अपने दिल में आपको याद करके नहीं रखूँगा, thy love for me still waits for my love, तो आपका ये जो प्यार है मेरे लिए वो हमेशा इंतज़ार करते रहेगा मेरे प्यार के लिए। यानी भले ही मैं आपसे उस तरह से प्यार नहीं करूं जिस तरह से आप मुझसे प्यार करते हैं, फिर भी आप मेरे प्यार का इंतज़ार करेंगे। लेकिन ये जो लोग अभी मुझसे प्यार करते हैं इस धरती पर, अगर मैं इनकी केयर करना बंद कर दूंगा तो क्या होगा, ये भी मेरी केयर करना बंद कर देंगे। इसलिए एक तरह से इनका ये जो प्यार है इसने मुझे बांध कर रखा है और आपका जो प्यार है उसने मुझे खुला छोड़ रखा है, मुझे हर तरह के ऑप्शंस दे रखे हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये पोएम ख़त्म होती है। पोएम में ये दिखाया गया है कि ये जो गॉड का लव है वो कितना ग्रेट है, कितनी हमें ऑप्शंस देता है, जबकि जो फिज़िकल वर्ल्ड है उससे रिलेटेड जो भी प्यार है वो हमें बांध कर रखता है। तो फ्रेंड्स, ये थी Rabindranath Tagore की पोएम Free Love. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करिए।